Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कक्षा एक के लिए जो भाषा की आठ सप्ताह की योजना है, इससे पहले मैंने जीरो सप्ताह की योजना आपसे डिस्कस की है, उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उस पर क्लिक करके आप वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो में हम एक से लेकर आठ सप्ताह कक्षा एक की भाषा की योजना को देखेंगे। इसमें हम क्या चर्चा करेंगे, देखिए विशेष बात क्या है कक्षा एक के लिए कि आधार रेखा आकलन प्रक्रिया नहीं अपनानी है। आठ सप्ताह की योजना को कैसे साप्ताहिक योजना में और कैसे दैनिक कार्य योजना में विभाजित करना है ये भी देखेंगे। इसमें बेसिकली हम ध्वनि चेतना पर काम, वर्ण मात्रा पर काम, कहानी, कविता, चित्र पर कैसे काम करें इस पर चर्चा करेंगे। साप्ताहिक आकलन और पुनरावृत्ति पर कैसे काम करना है इस पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। एक से लेकर आठ सप्ताह शुरू करने से पहले शून्य सप्ताह स्टार्ट करेंगे, वो आप देख सकते हैं वीडियो में। तो जो भाषा की आठ सप्ताह की जो योजना है उसके लिए तीन कालांश हैं। प्रथम कालांश है जो मौखिक भाषा विकास के लिए है और द्वितीय और तृतीय कालांश हैं वो डिकोडिंग के लिए हैं। इसका मतलब जो प्रथम कालांश है चालीस मिनट का वो मौखिक भाषा विकास के लिए है और अस्सी मिनट के दो कालांश हैं वो डिकोडिंग के लिए है। तो जो कालांश एक है उसमें क्या गतिविधि करनी है आपको? सबसे पहले कक्षा में अनुकूल वातावरण बनाने के लिए गतिविधि करनी है आपको। कविता, कहानी और पोस्टर पर कार्य करना है और चित्र पर चर्चा करनी है। इसके लिए सहायक शिक्षण सामग्री क्या क्या है? चित्र के चार्ट, कविता, कहानी के पोस्टर, सहज एक और कलरव एक पर कार्य किया जाना प्रस्तावित है। देखिए अभी कलरव एक पर ही करना है काम। एनसीईआरटी का सिलेबस वैसे 2021-22 से लगना प्रस्तावित है, तो जब तक वो बुक्स नहीं आती हैं तब तक आपको कलरव एक पर ही पहले होगी आपके पास में कलरव, उस पर काम करना है आपको। इसके लिए समय विभाजन है कि अनुकूल वातावरण बनाने से संबंधित गतिविधियाँ जो करेंगे आप पाँच से सात मिनट, मतलब शिक्षण के प्रारंभ में जो करते हैं हम शिक्षण शुरू करने से पहले। पोस्टर, कहानी या चित्र पर चर्चा करेंगे पच्चीस से तीस मिनट पे। अब जो सेकंड और थर्ड पीरियड है उस पर डिकोडिंग पे काम करना है।
उससे रिलेटेड गतिविधियाँ हैं जो ध्वनि चेतना, वर्ण पहचान, मात्रा पहचान, ब्लेंडिंग और शब्द पठन पर है। तो ब्लेंडिंग का मतलब होता है कि एक साथ शब्द पढ़ना। ध्वनि चेतना पे पाँच से दस मिनट काम करना है, वर्ण पहचान पे बीस से पच्चीस मिनट, ब्लेंडिंग पे दस से पंद्रह मिनट, शब्द पठन बीस से पच्चीस मिनट और लेखन कार्य दस से पंद्रह मिनट। यह एक सामान्य समय विभाजन है, आप अपने हिसाब से भी इसको कर सकते हैं। अब जो मौखिक भाषा विकास है उसमें कैसे करना है कि हर दिन की शुरुआत जब भी करेंगे आप, कविता या खेल गतिविधि से की जाएगी, जिससे बच्चे जो आए हैं वो सहज महसूस करें, पढ़ाई का बोझ महसूस न करें। सप्ताह में दो दिन कहानी करनी है, दो दिन कविता करनी है और एक दिन चित्र पर चर्चा करनी है। तो ये पाँच दिन का हो गया डिवाइडेशन। और जो छठवां दिन है उस दिन आकलन करना है। कहानी, कविता और चित्र पर कैसे काम करना है, ये जो इसकी संदर्शिका है उसमें तीस पेज से बाद के पेजों में बताया गया है। देखिए, सप्ताह जीरो में और सप्ताह एक में कोई आकलन नहीं करना है। सप्ताह एक में जैसे काम करना है आपको अनुकूल वातावरण बनाने के लिए बाल गीत, छोटी स्थानीय कहानी, मौखिक खेल गतिविधि से स्टार्ट करना है और ये प्रतिदिन करनी है। चित्र चार्ट पर चर्चा करना है, जैसे खेत के चित्र पर, कविता पोस्टर काशी फल पर, और कहानी पर कार्य करना है सहज एक पाठ चार, और चित्र पर चर्चा करनी है कलरव एक पाठ दो, और कहानी और पोस्टर जैसे मेढक का गाना। तो ये है पहले सप्ताह के छः दिन की कार्य योजना। इस तरीके से दूसरे सप्ताह की विधि है, तीसरे सप्ताह की, चौथे की, आठ सप्ताह तक की दे रखी है, तो आप उस हस्त पुस्तिका में से देख सकते हैं। तो उसके लिए अगर आपके पास में हार्ड कॉपी तो अभी अवेलेबल नहीं होगी, अगर हो गई है तो बहुत बढ़िया बात है, और अगर नहीं अवेलेबल तो इसकी सॉफ्ट कॉपी आपको लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। द्वितीय एवं तृतीय कालांश में क्या करना है आपको, पाँच दिन तक तो आपको पढ़ाने पे काम करना है और छठवें दिन आकलन और पुनरावृत्ति करनी है। पहले सप्ताह में कुछ नहीं करना है, ठीक है। दूसरे सप्ताह से स्टार्ट करना है। पहले सप्ताह में उनको सहज होने देना है, प्रिंट से परिचय कराना है, ध्वनि चेतना करनी है, और दूसरे सप्ताह से आपको स्टार्ट करना है। तो जैसे दूसरे सप्ताह के पहले दिवस पे अ से अनार पे काम करना है, दूसरे दिवस पे आ पे काम करना है, ऐसे ही पाँचवें दिवस पे छोटे ऊ बड़े ऊ पे काम करना है। और फिर तीसरे सप्ताह में क ख ग घ और मात्रा आ पे काम करना है। और लास्ट में छठवें दिवस पे, हर एक सप्ताह के छठवें दिवस पे आकलन एवं पुनरावृत्ति करानी है आपको। तो आठवें शब्द पे शब्द पठन का पे लेके आना है आपको।
ये आपको सप्ताह वाइज मिल जाएँगी। अब हम सप्ताह पे एक सैंपल देखेंगे कि पहले दिन हम कैसे काम करना है, है और कैसे चर्चा करनी है। मौखिक भाषा विकास पे जैसे कालांश एक पे अनुकूल वातावरण बनाने के लिए बाल गीत करें पाँच सात मिनट और चित्र चार्ट पर चर्चा करें। जैसे एक खेत का चित्र है तो इस पर आपको चर्चा करनी है। कैसे सवाल पूछने हैं कि बच्चों इसमें आपको क्या क्या दिख रहा है, इस चित्र में कितने लोग हैं, आपको क्या लगता है ये कहाँ का चित्र होगा। अलग अलग बच्चों से अलग अलग पूछते हैं, बच्चे कुछ कुछ जवाब आएँगे, उनके जवाब को काटे नहीं, उनके जवाब का सम्मान करें, नहीं तो फिर बच्चे आगे फिर बोलेंगे नहीं। अपना बीच में नहीं बोलें, अभी उनको ही डिस्कस करने दें। खेत में क्या उगा है, कोई बच्चा कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा। क्या आपने खेत देखा है तो कहाँ पे देखा है। फिर चित्र चार्ट पर बच्चों के साथ में विस्तृत चर्चा करनी है आपको। इसमें उनके जो अनुभव थे, उन्होंने जो बोला था, उनको भी शामिल रखना है और तर्क और कल्पना करने के लिए कुछ प्रश्न पूछने हैं। जैसे ये सुबह, दोपहर या शाम का चित्र है तो वो सोच के बताएँगे कब का है ये, आपको कैसे पता लगा, ये भी पूछ लेना है। पेड़ के नीचे बैठा बच्चा क्या सोच रहा है, खेत में क्या काम किया जाता है और कौन काम करते हैं, अगर आप इस खेत में होते तो आप क्या काम करना पसंद करते। इस गतिविधि द्वारा शिक्षक यह सुनिश्चित करें कि सभी बच्चों को कक्षा में अपनी बात रखने के पर्याप्त मौके मिले। चित्र चार्ट या कलरव एक के चित्रों पर कार्य करने के पहले शिक्षक चित्र से संबंधित ऐसे प्रश्नों की एक सूची बना लें जिससे बच्चे को तर्क, कल्पना और अपने अनुभव साझा करने के मौके मिले। अब ये बात हो गई फर्स्ट कालांश की। दूसरे और तीसरे कालांश में प्रिंट से परिचय, शिक्षक द्वारा बच्चों का समूह बनाकर कहानी की किताबें या सहज एक को देखने एवं पढ़ने का अभिनय करने और उलटने पलटने के अवसर प्रदान करें। फिर सभी बच्चों के साथ किताबों एवं चित्रों पर बातचीत करें। फिर ध्वनि चेतना पे आपको काम करना है। तो बच्चों को विभिन्न प्रकार की आवाज़ें जैसे घंटी, जानवरों की बोली इत्यादि की पहचान की गतिविधि कराएँगे। फिर उसके बाद में आपको लेखन पे काम करना है पंद्रह से बीस मिनट लास्ट में। बच्चों को पेंसिल से अपनी पसंद का कोई भी चित्र बनाने के लिए कहें और उसमें रंग भरने के लिए कहें और अलग-अलग बच्चे से उस चित्र पर बातचीत और चर्चा करें। तो ये एक दिन का सैंपल हो गया। इस तरीके से आपको सहज तो मिली गई है। काशी फल हो गया, देखिए ये काशी फल पे करना था तो ये काशी फल हो गया। काशी फल पे ये कविता है।
छोटी कविता बच्चों को सुना के तुकांत शब्द पूछे उनसे। बच्चों को कविता में आए तुकांत शब्द, शब्दों के उदाहरण दें। फिर चार पांच नए तुकांत शब्दों के उदाहरण बच्चों को दें, जैसे काम, नाम, दाम, राम। अब बच्चों को कुछ सात आठ नए शब्द दें और उन्हें तुकांत शब्द बनाने को कहें। इस गतिविधि में तुकांत शब्दों के अर्थ पर जोर देने की आवश्यकता नहीं है। अगर बच्चे पानी के तुकांत शब्द के रूप में सानी, चानी, फानी कहें तो इन्हें स्वीकार कर लें। इस तरीके से आपको ये करवाना है। ये आपको हर एक वीक की मिल जाएगी, हर एक डे वाइज भी मिल जाएगी आपको उसमें। तो ये आपको सारी चीज़ों का अध्ययन कर लेना है आपको। ये तो आपके पढ़ाने पे हो गया, पाँच दिन आपको कैसे पढ़ाना है। फिर छठवें दिन आकलन करना है, जीरो और पहले सप्ताह को छोड़कर। तो छठवें दिन किस तरीके से आकलन करना है, जैसे दूसरे सप्ताह में आपको आकलन करना है तो सप्ताह का कैसे आकलन करना है देखते हैं। सप्ताह के अनुसार बच्चों को चित्र चार्ट दिखाएं और चार्ट में दिख रहे विभिन्न चीज़ों के चित्रों को पहचान कर उनके नाम बोलने को कहें। निर्धारित सप्ताह के चित्र चार्ट के साथ ही शिक्षक पिछले सप्ताहों के चित्र चार्टों को भी आकलन के लिए उपयोग में ला सकते हैं। ये मौखिक भाषा का आकलन हो गया। डिकोडिंग का कैसे आकलन करेंगे, जैसे कि दूसरे सप्ताह में आपने अ, आ, इ, ई, उ, ऊ सिखाया था, तो ब-, इन वर्डों के पहचान के आकलन पर आपको कार्य करना है। तो बोर्ड पे आप कुछ शब्द लिख देंगे, जैसे कि मान लीजिए अगर, उतना, आदर, ऐसे लिख दिया आपने। फिर आप इनके पहले के पूछ लेंगे कि पहले देखिए ये अगर में किससे स्टार्ट हो रहा है, पहले सबसे पहला कौन सा अक्षर है, गोला लगा दें या पूछ लें उससे, तो वो बताएगा अ से अनार है। इसलिए में कौन सा है तो ए से इमली बताएगा। ईख में तो ई से ईख बताएगा वो। तो इस तरीके से आपको उनका आकलन कर लेना है। अपने आकलन प्रपत्र कैसे भरने हैं वो आप, आपको पहले ही बता दिए हैं, तो सतत आकलन आपको करते रहना है। तो इस तरीके से आपका ये आठ सप्ताह का दिया हुआ है। आठ सप्ताह तक आपको कैसे आकलन करना है, आठ सप्ताह की आपको कैसे कार्य योजना बनानी है, उनके फिर डे वाइज कैसे कार्य योजना बनानी है, तो आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। अगर आपके पास सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल नहीं है तो लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहे।